Hello friends, आज की इस वीडियो में हम Πुर्बिलटी जॉइन डिस्टिबूशन के बारे में पढ़ेंगे आजी दोस्तोम से करstoff examine से पहले पहले सब्सकना पढ़ेगा तू डिनेशनल अनचा रेंडव डियाicon को होता है let x and y be two random variables defined on a same sample space then the function x,y that assigns a point in r cross r is called two dimensional random variable. तो जो two dimensional random variable है जहां वहाँ पर pairs लेने हैं आपने x,y के उसके corresponding हमारे पास define होने के probability joint distribution function सबसे पहले discrete case है अगर x and y दो discrete random variables है then we define joint probability function of x and y by formula P probability of x is equal to x,y is equal to y यहां पर fxy आपका word आ गया यहां पर यह मतलब है joint probability function का यह मतलब कि combined function x,y का इकठा दिया गया x,y का function ठीक है जी और इसकी वही properties रहेंगी जो single random variable में थी कि जो probability mass function है वह मेचा positive होएगा और उसकी यहां पर double submission आ जाएगी x,y पर double submission करने पर उसका आसर मेचा बान ठीक बोलाएगा इस probability function x,y को discrete case को हम tabler form पे भी show कर सकते हैं जैसे यहां पर x की values हैं और यहां पर y की values निख्लों तो corresponding to each value of x,y we can define the function f x,y1, f x,y2, so on इस तरह आप function की values define कर सकते हो tabler form में अगर यह particular value x1 के लिए values हैं तो यहां पर total value आजाएगी f1,x1 यहां पर f1,x2 इस तरह आप यह x की values को अलग क्लेक्ट कर सकते हो वो किसी तरह y की values को अलग क्लेक्ट कर सकते हो जो यह x की values आपकी निखली है भई, ठीक है जी यह वाली जो x की value यहां पर निखली है यह वाली इसको हम बोलेंगे probability mass function of x यह marginal probability mass function of x जो probability of x is equal to xj is obtained by all entries in the row corresponding to xj इसको probability x इस हमारे पास सर x का probability function निकल के आगे है तो हम इसको बोलते है marginal probability mass function इसी तरह अगर आप इस और इस रो में देखो तो यह हमारे पास y की values निकल के आगी है इसको हम बोलेंगे marginal probability mass function of y अगर आपको x का निकालना होता है तो दो यहां पर y बेरी कर रहे है तो y की summation कर तो k बाट टू है अगर आ ज्वाइन प्रविल्टी डिस्टिबूचिर फॉंक्शन इके एक्स फॉंक्शन एंड वाई फॉंक्शन सेपरेंट लिए नव भी एफ्टू दिफाइन दिस्टिबूचिर फॉंक्शन अब यहां पर इस वीडियो में आपने सारा concept पढ़ना है सिंगल वाला आपने पढ़ यहां पर ज्वाइन दिस्टिबूचिर फॉंक्शन उसको में लिखेंगे प्रविल्टी ऑफ कैपिटल एक्स सिंगल वाई लाई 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 तो जिब हमने सिंगल पढ़ा तो महां पर इतना इतना फार्मूल अधास से बिसका अब साथ में आपके पास क्या आगया वाई आ गहा है पिजिवाल समेशन दो यो फिले सेटी वाई इस फैर्टी तो इन थे दिस वेर्टी फॉशन को एक्टाइच था इस य दो फूर्टीश फॉशन हो एक्टीश मैं वहां पर समाचार्ट इक्स पहल बगेगी लाई लाई पट पे लगेगी लाई लाउगी ग्टार् यहां पर double integration एक टोटल इंटीग्रेशन माइनस इंटी तो इस इकल टू बादवेगी तारा पराना ही काम है सिंगल में आपकी सिंगल समेशनती और सिंगल इंटीग्रेशनती और जब परबिल्टी ज्वाइन डिस्टिबूशन करेंगे तो अगर स्क्रीट केस है तो डबल समिशन आजाएगी और कंटिनूस केस में आपके पास डबल इंटीग्रेशन आजाएगी यह फार्मूले नोट की जिए इसी तरह अगर आपको कोई भी किसी कोश्चन में परबिल्टी निकाल एक्स की एसे भी और वाई की सी से डी और कंटिनूस का क बेटा जैसे हमने डिस्क्रीट के लिए ज्वाइंट इसी तरह हमारे पास कैपिटल एक कुमूलेटिव इसी तरह होते हैं सिंपल डेफिनेशन वही रहेगी माइनस इंफिंटी टुए स्यू की लिमट माइनस इंफिंटी डू वाही विकी लिमट एक युवी तक सिंगल निरीवल करते तो वहां पर यह आता था तो डॉबल वाले में ज्वाइंट डिस्टीविशन में आपके डवल चल नहीं है डवल इंटिगरेशन डवल समेशन य तो कि यहां पर जॉइंट है तो यहां पर डबल डरीबेटिब करना पड़ेगा इसी तरह अगर आपको सिरफ निकालना है एक्स का डिस्टीबिशन फंक्शन जॉइंट वाले में से यहां पर डिस्टीबिशन फंक्शन उनली एक्स तो उसका रहेगा कि वाली लिमाट्ट उसका निकालना है तो वाई की स्क्विचस छाटी निकालनो है एक्स ल्छ निकालना कि यह निवाट्य अगर वाई की निकालना ने तो यह फिर हमKKशन पर और विल्टी ज्वाइंट डिस्टिपूचर अगे चलते हैं तो यह मार्जनल हमें यहां पर बताया गया यह अगर आप यह अगर आप यह तो वह स्मॉल आजएगा इसके बोलते हैं इसी तरह जो कैसे निकालते हैं अगर हमारे पास अगर आपको अगर आपको निकाल निकाल आपको इस तरह आपको पर बविल्टी इन है इक निकालने है तो joint function पर X की summation निकालने का तरीक्टा है अगर आपको summation Y से करोगे तो X निकलेगा इस चोटे fx y है इसका मतलब है probability mass function अगर इसी तरह continuous random variable है continuous के case में density function मोलते हैं और discrete के case में mass function मोलते हैं यह थोड़ा सा फरक होता है है चीज से भी वहाँ पर summation use होता है तो यहां भी इंटीरिशन उस होती है अगर आपको marginal function X का निकालने है तो इसकी integration कर दो Y के साथ इसी तरह अगर आपको marginal density function Y का निकालने है तो इसकी integration कर दो X इस screen की आप screenshot ले लो यह फार्मूले आपके बड़े काम के है भी यूस होने है कोशन करते समय अगर तो वो discrete का question है तो भाई आपको उपर वाला फार्मूले यूस करने है यह वाले अगर वह continuous का question है तो यह वाले यह है marginal probability test function इसलिए दो स्लाइड में बताए वहां पर है distribution function distribution function होता है capital F और यह सिंपर फर्मूले यह फार्मूले है और capital F के फार्मूले में पिछले लिए पर बिदाए तरिया आपको आगे मारे पास है conditional distribution का होती है conditional distribution का मतलब है अगर आपको वाई अगर आपको वाई एक्स निकान ले है तो ऊपर जोएंट distribution function आएगा नीचे एक्स वाला तो यह जो marginal functions है यह आपको मैंने निकालने भी सिखा दी है पिछले पेज़ी क्योंकि यह distribution function है तो यह जब इसका करोगे मिशा बात तीक पूल आएगा तो यह चीज़ी तो याद करने वाली नहीं है यह जाद करने नहीं है आउट to calculate conditional probability function of x when y is given it is written as fxy एक जिसको small fxy से भी लिख देते हैं एकानले का तरिका है total function joint upon y वाला function single y marginal अगर y upon x करने ऊपर total आजएगा नीचे simple x वाला आजएगा अब हम question करना शुरू करेंगी पहला question है joint probability function दिया गया joint का मतलब है ऐसा function जो xy में दिया गया है आइक्स की लिएपके 0 से 2 हैं यहां पर उसमें बोल लेया डिस्क्रीट का मतलब है कि एक्स की वैली वी 0 1 2 single single और y की वैली वी 0 1 2 3 तो पहले मुझे C निकालने, जब भी बिटा, डिस्क्रीट वाला question होता है, उसको हमेशा अपने table बना के करने, ठीक है, बाद में value निकालने, x is equal to 2, y is equal to 1, तो देखो कैसे table बनाने, यह हमारा function है, x की values पे 0, 1, 2 बोली है, और y की value 0 से लेके 3 तो यहाँ पे आप x की value बना ल x की value 0, y की value 1, जब यहाँ put की x को 0, y को 1, तो वो single सी ही आ गया, इस तरह आप चलते चलोगे, ठीक है जी, इस तरह आप चलते चलोगे, अगली value के आपकी, x की 0, x 0 रखना है, y 2, तो y को जब 2 put करो गए, यहाँ पे तो क्या मज़ेगा, 2 sin, x 0, y को 3 to 3 sin, इस तरह एक line बना आपकी सिंगरो, इसी तरह second row ले लोगे, इसी तरह third row ले लोगे, यह जो x की values है, 0, 1, 2, उसके सामने x की corresponding total पर विल्टीज बन रहे है, ठीक है, इसका total करोगे, इसी तरह इसके सामने y का total हो जाएगा, यह y का total चल गया आपके पास, तो दोनों तरह से total बराबर होता है, ठ total summation is equal to 1 by definition of joint density function, तो 42C is equal to 1, C की value आपके पास 1 by 42 आगी, जब यह C की value निकल गी बही, इस C की value को आप ऊपर put कर दीजी, उपर वाले table में, तो यह value यहाँ पर put करोगे, तो यह table बन के आजएगा, तो यह आपके पास probability mass function बन के आगा joint distribution function, इसमें से जो अमर्जी छी निका ल 2 और y is equal to 1 O, जानि कि यह वाली entry हो, तो 5 by 42C का answer हो, second part गा, ठीक है जी next question, joint density function दिया गया है, continuous का question आ गया, तो पहला part जब C है, जब बेटा C निकालना होता है, अगर discrete वाला question है, तो total summation जो आपकी, वो वान के एकुल रहेगी, अगर वो continuous वाला question है, तो total integration वान के एकुल रहेगी, क्योंकि यह joint वाले question है, तो यहाँ पर double integration होईगी, यह double summation, तो आपक 0 to 4 है, य की 1 to 5 है, limits लगाईए, function की value put कीजिए, integration आपको करने ही आती है, क्योंकि पहले यहाँ यहाँ पर y की limit है, तो पहले dy इंदर चला गया, जब dy इंदर चला गया, तो पहले y की integration होईगी, y square by 2, upper limit, lower limit, put करने के बाद यहाँ पर आ गया, तो उसकी xk है, integration कर दो, is equal to 96 c आ गया, end में इसको 1 के equal करके, तो c की value आ गयी, जब आपके पाद c की value आ गयी, तो क्या करेंगे, c की value question में put कर देंगी, function मेरा बन गया, 1.96xy, second part का है, 1 से 2, 2 से 3, probability निकाल ली है, तो मैंने बताया था न, probability a to b, c to d, simple integration करने है, तो b और c पहाँ पाद में, simple integration से होजएग पहा था, फिर हमने निकाले, marginal distribution function, marginal distribution function मतलब है, capital F1, capital, ठीक है, अगर लिखा जाए, marginal density function, small fx है, यह चीज़ अपने ध्यान रख लिए, चलो, आगी कलते हैं, तो वही जो b और c पाद के ने बताया, simple integration करनी है, इसकी x की 1 से 2, y की 2 से 3, function में c की जएगा, 1 by 96 आ गया, इसकी distribution करके आपका answer आ जाएगा, इसकी तरह x3 से बढ़ा है, तो कि x की total limit वहाँ पे 4 तक है, तो maximum 4 तक जाएगा, और y की start उती भी वहां से, तो 1 से 2 define करके इसकी आपने निकाल जाएगा, अब यह marginal distribution function है, marginal distribution function में आपको formula में ने लिखवाया, इसमें सुपीर में आया था, जब capital fx निकालना होता है, तो u की limit के minus infinity to x, v की minus infinity to infinity आएगी, ठीक है, तो पहले v की integration होईगी, v की limit total ले नहीं, आपने 1 to 4 जितनी question में इसमें दी हुई है, इसको integration v के साथ कर लेना है, जब v के साथ answer करके आजेगा, तो u की limit, तो कि u start हो रहा है, 0 से, x की value, ठीक है, तो 0 से लेक एक्स लेजन 0 पर 0 होता है, x लेजन 4 पर बान होईगा, तो कि यह मैंने आपको बताया था, कि जब हमने इससे पहले video की है, problems related to cumulative distribution function, तो distribution function होता है, उसकी value minus infinity पर 0 होती है, और last वाले पर उसकी value बान होती है, तो यह प्राना concept यूस हुआ है, इससे पिछली वीडियो से इसकी उसको समझा गया होगा, ठीक है अगर similarly, अगर आपने y वाली चीजी निकाल ली है, margin distribution function आप y निकालना है, यहाँ पर क्या करोगे, यहाँ पर f y, y less than y आजेगा, यहाँ पर limit आएगी, z minus infinity to y, और x की लिम्टे minus infinity to infinity, तो पहले आप इसकी u से x की intuition कर ले न, u वाली, प अगला question है, two discrete random variable given है, very important question examination point of view, joint दिया गया है, marginal probability function निकालने है, जो मैंने बताया था, simple formula, अब छोटा fx निकालना है, जो चोटा fx निकालना होता है, बेटा, तो summation simple y के साथ होगी, और y की निम्टे देखो, यहाँ पर 0 से x है, तो summation y 0 to x चलेगी, summation y 0 to x लगाई, function की value यहाँ पर, ठीक है, जब value put कर लिया, आपने, क्योंकि यह summation y के उपर है, तो जो x वाली चीज है, यह से यह हो गया, ठीक है, इसको break करके, उसने इसको बाहर के आना है, ठीक है, एक उसने setting की हुई, एसमे, x factorial से अंदर, यहाँ पर multiply कर लिया, यहाँ डिवाइड दना है, ठ इसको हम लिख सकते हैं, binomial coefficient xcy, बाकी वैसे का वैसा पढ़ा रहा गया, अब आपको पता है, यह binomial का formula है, ncr, ptr, q की n-r, उसके हिसाब से यह बन गया, a plus b की power n, इन दोनों को plus करोगे, तो यह p से p कटके हवान आ गया, तो यह जो function हमारा डिपला है, effect, क्योंकि मैंने बता है था आपको जब इसको solve करते है, effect, तो सरफ x का function ही आएगा आपने बाद, तो कि यह marginal probability function x का है, और x की limit साथ में लेख सकते 0 to 1, इसी तरह कि जब y बाला करोगी, तो वहाँ पे limit आएंगी x की, y to 50, जब आपको x निकालना है, तो limit y की लेनी है, 0 to x, जब आपको y निकालन है, तो limit x की लेनी है, x की limit कहां से शुरू होएगी, तो कि x is equal to y, x is equal to y to infinity चला जाएगा, तो जब सेम उपर की तरह करो, तो यह बंख की आजाएगा, उसमें आपने क्या कर लेना, कि y factorial के उपर इचे multiply करके setting रसका बना लेना है, जैसे यहाँ पे setting की हुई है, तो यहाँ कुछा, conditional probability function निकालना है, x and y का, जैने कि अगर आपने y upon x निकाल ला है, तो ऊपर total probability, नीचे आपने x की probability, total probability का formula ने दिया हुआ हमें, और x वाला भी आपने निकालना हुआ है, तो यह पढ़ना आपका x वाला formula, ठीक है जी, तो नीचे divide करके इसका formula बना लेना, तो जो आप में x की लिपते आए, ठीक है जी, इसी तरह हमारे पास है, joint distribution function of x, y दिया गया है, find, whether x and y are independent, यह अलग तरहाँ कोशन हो गया, जब आपको बोला जाए कि x और y independent है, तो फिरे x का density function निकाल लो, और y का density function निकाल लो, अगर x का निकालना है, तो y के साथ integration करोगी आप, जब आपने y का निकाला, तो x के साथ integration करोगी, ठीक है, तो यहाँ पे उसने define कुछ भी निकाल, तो y की लिपते 0 to infinity लेनी है, और x की लिपते भी 0 to infinity लेनी है, integration करके y के साथ, आपका x में function हो गया, इसी तरह आपका y में function हो गया, अगर आपकी यह independent होते है, उसका यह independent variable, independent का मतलब होते हैं, जो अलग-अलग functions हैं, उसको बोलते हैं, independent random variable, अब उसने आगे पूछा, conditional density function निकाल ले है, तो conditional density of x निकाल ले है, तो यानि कि x अपोन y निकाल ले है, इसका मतलब उपर x की प्रविल्टी, टोटल प्रविल्टी सोरी, दीचे y की प्रविल्टी, त तो joint आपको पता है, question में y आपको पता है, इसको जो करता है, कार दीजिए, हमेशा अगर आपको x अपोन y निकाल लोगे, तो साथ में x की लिम्ट जूल लिखके आनी है, अगर y पोन x है, तो y की लिम्ट लिखके आनी है, तीक है जी, last question इस वीडियो का, यह मारे पास function है, यह आपको बार पर बता रहा है, अगर आपको इनना चनल लिखके आनी है, तो इस पो तोड़के लिख लिए ऐसे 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 वह इस दिस एफ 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 इस फ़ाइब फंक्शन इस रिटन एस प्रड़क्त ऑफ एक्स एंड वाई सेपरेटली अगले पार्ट में क्या है प्रविल्टी निकालनी एक से दर दर वा तो सर्फ एक से वाला फंक्शन अब सेकंड पार्ट में दिखो क्या करते हैं इसको क्या देखिए इसका यह मतलब हो गया वही जिस एफ पॉन बीच पॉन बीच इंट्रेक्शन भी पर विल्टी ओपी अब इसको आपको ग्राफ पर करना है अगर आप एक्सिट इकल तो य का ग्राफ पनाऊगे तो एसे स् अब आप इसका रिजन शेड करने आपने तो आपका यह वाला इसा है यह आप रॉपर वाले इससे को लग निकाली जी नीचे वाले इससे को लग निकालीजी तो कि दोनों चीजें आरी है एक्स वाई तो जॉइंट फंक्शन यूजू होएगा ठीक है अब लिप इसे लेए हैं देखो यहां से हमने लेनी है अपके बस पताना आपने पड़ी है तो यहां भी जिलिया गया है थी वाई का मतलब है का मतलब हौर जोलों तो आपके यह वादा रिजन है ना होजों पर इससे बना इसी तरह जब नीचे बादा निकालोगे तो वह यहां से स्ट्रिक लेकर यहां तक जाएगी वहां पर आएगी एक्स की वैल्यू जीओ से लेके टूवाई तरह एक्स प्लस वाई किया अगर इस इकल तो उसकी टो अगर एक्स बांना है यहां यहां पर अगर एक्स तम्फल मैं है अगर एक्स इहां पर नीच दीक हो यह manifestation अब इसने क्या है यहां अब एक इस region को दो इससों में ब्रेक कर दिया region 1 यह है ठीक है region 2 यह है जब region 1 रहे इसमें इस ने वर्टिकर शेडिंग की एसे निकाल लो ने उपर एक से निकाल लो की और एक से डीक और एक स्कूर से पर इस थाव आपके दोंपार्ट स tenants इसके इंट्रीशन करोगे तो आपके पास यह अंसर आजएगा तो यह वीडियो थोड़ी सी रबी बन गई है इसमें काफी काव है पूरा विट्री टैस्टी फंक्शन के बारे में बिखाया गया है फोड़ा सा शॉट सुम लिजिए ज्वाइंट टैस्टी फंक्शन होता है अगर वो डिस्क्रीट है तो डबल समिशन इस एकल टू बान होईगी अगर आपने उस ज्वाइंट इस प्शिविशन फंक्शन में से मार्जनल देंस्टी फंक्शन निकाल लें हैं समॉल एफ निकालने का तरीक है अगर आपको इक सम्सटी एफ जिए इस प्रिक से अगर आपको डिस्ट्रीविशन फॉंक्षिन निकालना है अगर आपको डिस्ट्रीविशन फॉंक्षिन निकालना है तो यह चीजें बड़ी ध्यान से वीडियो को बार-बार सुनना पड़ेगा अगर आपको वीडियो पसंद आई है प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल थेक्ट्यू वेरी मच्ट वाचिंग जी